गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है kunduclasses। स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ENGLISH लैंग्वेज के दो बहुत ही कॉमन वर्ड्स हैं, एक तो है ABILITY और दूसरा है CAPACITY। इन दो वर्ड्स के बीच का हम डिफरेंस देखने वाले हैं। स्टूडेंट्स, आप लोगों की बहुत क्वेरी आती है कि सर इन वर्ड्स के बीच में डिफरेंस क्या है, तो ऐसे ही इन, आ, बहुत ही कॉमन जो दो वर्ड्स हैं ABILITY और CAPACITY, इन दोनों का डिफरेंस आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। स्टूडेंट्स, जो ये वर्ड है ABILITY, सबसे पहले तो आप लोग इसका जो प्रोनाउंसिएशन है वो गलत करते हो, आप इसको ABILITY बोलते हो। It's not ABILITY, it's ABILITY, ABILITY। और दूसरा वर्ड है इसको आप CAPACITY पढ़ते हो, ये CAPACITY नहीं है स्टूडेंट्स, ये है CAPACITY। क्या है? CAPACITY। तो प्रोनाउंसिएशन आपको दोनों वर्ड्स का ध्यान रखना है। First one is ABILITY and second one is CAPACITY। ठीक है, तो जो ABILITY है हिंदी में इसको बोलते हैं योग्यता, और जो CAPACITY है इसको हिंदी में बोलते हैं क्षमता। तो देखते हैं ABILITY का मतलब क्या होता है। ABILITY refers to a person physical और mental ABILITY to achieve और अकम्प्लिश एनीथिंग। एक इंसान की फिजिकल और मेंटल ABILITY किसी भी चीज को प्राप्त करने की, उसको हम कहते हैं ABILITY। दूसरी तरफ स्टूडेंट जो CAPACITY होता है वो क्या होता है? It is the power of holding. किसी चीज को मतलब आ, किसी चीज की पावर होल्ड करने की, स्टोर करने की और एकोमोडेट करने की। Capacity is always in existence. जो CAPACITY होती है स्टूडेंट्स हमेशा एग्जिस्टेंस में होती है। दूसरा जो डिफरेंस है स्टूडेंट्स, जो ABILITY है इट इज नॉट फिक्स्ड। जो ABILITY है वो फिक्स्ड नहीं है, आप अपनी ABILITY को आगे भी फर्दर इंप्रूव कर सकते हो। लेकिन दूसरी तरफ स्टूडेंट्स जो CAPACITY होती है वो फिक्स्ड होती है किसी भी चीज की, इसको आगे इंप्रूव नहीं किया जा सकता। और आपकी जो ABILITY है that is related to skill and intelligence. वो जो है ABILITY आपकी स्किल और इंटेलिजेंस से जुड़ी हुई है। मतलब किसी भी चीज, किसी भी इंसान की जो ABILITY है वो उस इंसान की इंटेलिजेंस और उस इंसान, उस इंसान की स्किल्स पे डिपेंड करती है। लेकिन जो CAPACITY है स्टूडेंट्स वो किससे रिलेटेड है? किसी भी चीज की पावर से। तो दो एग्जांपल्स देखते हैं students. He has the ABILITY to become an excellent writer. ठीक है, उसके अंदर क्या है? ABILITY है, उसके अंदर क्षमता है, उसके अंदर योग्यता है, क्या है? एक एक्सीलेंट राइटर बनने की। मतलब अभी तो चलो वो नहीं है मतलब एक्सीलेंट राइटर, लेकिन उसके अंदर ABILITY है, वो ऐसा कर सकता है, मतलब वो इस चीज को और इंप्रूव कर सकता है। लेकिन the auditorium has a sitting capacity of 1000। जो ऑडिटोरियम है उसकी जो सीटिंग CAPACITY है वो कितनी है? 1000 बंदों की है। मतलब इसमें 1000 बंदे ही बैठ सकते हैं। ये आप इंप्रूव नहीं कर सकते कि आप 1000 की बजाय इसको हम 1200 बढ़ा दें, नहीं, जो आप उस चीज की CAPACITY है वो फिक्स्ड है। दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं। Some vitamins are said to have the ABILITY to prevent cold. कुछ जो विटामिन्स हैं ऐसा कहा जाता है उनके अंदर क्या है?
ABILITY है कि वो कोल्ड को, वो ठंड से आपको बचा सकते हैं। दूसरी तरफ he has the capacity to handle this job, उसके अंदर you know capacity है अपनी, मतलब उस जॉब को हैंडल करने की। तो आई होप, अ, अ, ABILITY और CAPACITY में जो DIFFERENCE है वो आपको क्लियर हो गया होगा। जो ABILITY है स्टूडेंट्स वो क्या है, किसी भी इंसान की फिजिकल और मेंटल जो उसकी योग्यता है उसको हम ABILITY बोलते हैं, किसी भी चीज को प्राप्त करने की। लेकिन जो CAPACITY है स्टूडेंट्स वो किसी भी चीज की जो पावर है होल्ड करने की, स्टोर करने की या एकोमोडेट करने की, उसको हम CAPACITY बोलते हैं स्टूडेंट्स। और जो हमारा ABILITY है that is related to skill and intelligence, लेकिन जो CAPACITY है वो आपकी पावर से रिलेटेड है। तो आई होप DIFFERENCE क्लियर हो गया स्टूडेंट्स। नेक्स्ट DIFFERENCE में, अ, नेक्स्ट DIFFERENCE की क्लास में हम फिर मिलेंगे, जब तक के लिए बाय बाय।